Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, लेटेस्ट जॉब अपडेट आपके लिए लेकर आई हूं। jal shakti vibhag में जो है विभिन्न पदों पर जो है रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गई है। तो दोस्तों, बात करें कि jal shakti vibhag में जो है विभिन्न कौन-कौन से पदों पर जो है भर्तियां हो रही हैं। तो दोस्तों, इसमें पैरा पंप ऑपरेटर, पैराफिटर और मल्टीपर्पस वर्कर की जो है 110 पदों पर भर्तियां शुरू हो चुकी हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्लोजिंग डेट क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस, सैलरी और जॉब लोकेशन, सभी चीज़ों पर डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस पोस्ट के लिए ज़रा से भी इंटरेस्टेड हैं तो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो डिपार्टमेंट है वो है jal shakti vibhag हरोली ऊना के द्वारा जो है ऊना डिवीजन में ये पोस्ट निकाली गई है। पोस्ट कौन-कौन सी है? पैरा पंप ऑपरेटर है, पैरा फिटर है और मल्टीपर्पस वर्कर की है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 110 टोटल पोस्ट निकाली गई है। जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है तो हरोली ऊना हिमाचल प्रदेश जो है जॉब लोकेशन आपकी रहेगी। अब बात करते हैं एज लिमिट। तो एज लिमिट है 18 से 45 वर्ष। तो दोस्तों, कैसे आपको इसे अप्लाई करना है तो इसे आप ऑफलाइन अप्लाई करेंगे। जो एप्लीकेशन फॉर्म है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसके साथ ही मेरे Telegram channel HP EXAM CORNER पर जाकर भी आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि लास्ट डेट क्या रहने वाली है इस, इस एप्लीकेशन फॉर्म को देने की। तो दोस्तों, 10 जनवरी जो है लास्ट डेट रखी गई है इस एप्लीकेशन फॉर्म को देने की। अब बात करते हैं कि जो पोस्ट हैं वो किन किन पोस्ट पर कितनी वैकेंसीज हैं। तो पैरा पंप ऑपरेटर की बात करें तो टोटल वैकेंसीज 30 हैं, पैरा फिटर की 6 वैकेंसी है और मल्टीपर्पस वर्कर की जो है 74 वैकेंसी है। इसके अलावा दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ऑफलाइन जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और इसे जो है आप जमा करवाएंगे कहाँ पर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर जल शक्ति डिवीजन हरोली। ठीक है, किसी भी वर्किंग डे पे जाकर जो है आपको इसे वहाँ जमा करवाना है। 10 से 5 बजे का बीच जो भी वर्किंग टाइम है उसके बीच में, और 10 जनवरी से पहले पहले जो है आपको इसे सबमिट करवाना है। तो ये तो हो गया टाइम। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन क्या-क्या मांगी गई है किस पोस्ट के लिए। तो सबसे पहले पैरा पंप ऑपरेटर की अगर हम बात करें तो इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो 10th मांगी गई है, यानी कि matriculation with certificate in trade of electrician, wireman, diesel mechanic, pump mechanic, motor mechanic, Pump operator cum mechanic from recognised ITI. तो दोस्तों या तो आपकी दसवीं पास हो और इसके अलावा जो है आईटीआई से इन सभी फील्ड में जो है आपके पास इनमें से किसी भी एक फील्ड में जो है आपका जो है डिप्लोमा आपने अगर किया है तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों सेकंड बात करेंगे पैराफिटर की। तो पैराफिटर के लिए भी जो है आपकी मिनिमम जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो टेंथ है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें भी जो है आईटीआई का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए रिकॉग्नाइज्ड ट्रेड में। इसके अलावा अगर हम बात करें matriculation with certificate in above cited trade under skill development scheme of government, तो आईटीआई का डिप्लोमा रिलेटेड फील्ड में प्लस टेंथ जो अगर आपने की है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए। तो दोस्तों मल्टीपर्पज़ वर्कर की अगर हम बात करें तो इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है एट्थ पास आपसे मांगी गई है। अगर आपने किसी भी रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से आठवीं पास की है तो आप मल्टीपर्पज़ वर्कर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मल्टीपर्पज़ की 74 पोस्ट हैं, काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, तो आठवीं पास जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि सैलरी क्या रहने वाली है हर एक की। एज लिमिट मैं आपको बता चुकी हूँ कि 18 से 45 वर्ष होगी। पैरा पंप की अगर बात करें, पैरा पंप ऑपरेटर की जो सैलरी है वो 6600 पर मंथ रहती है। पैराफिटर की बात करें तो उनकी भी सैलरी सेम ही रहेगी, यानी कि छः हज़ार छः सौ रुपये। मल्टीपर्पज़ की अगर हम बात करें तो चार हज़ार चार सौ पर मंथ जो है इनकी सैलरी दी गई है नोटिफिकेशन में। अब दोस्तों हमने आपको जैसा कि बताया कि इस फॉर्म को आपको जो एप्लीकेशन है वो ऑफलाइन ही सबमिट करवानी होगी, तो इसके साथ साथ आपको क्या डॉक्यूमेंट्स जो है साथ में अटैच करके देने होंगे। तो इसके अलावा दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ का जो सर्टिफिकेट है वो अटैच करना है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। इसके अलावा आपकी क्वालिफिकेशन जो कि मांगी गई है डिज़ायर्ड जिस भी ट्रेड से आप फिल करेंगे, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे, तो डिज़ायर्ड ट्रेड की जो भी क्वालिफिकेशन आपकी है वो आपको देनी होगी। इसके अलावा बोनाफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट जो है वो भी आपको अटैच करना होगा। अगर आप बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपको अटैच करके देना होगा। इसके अलावा अगर आपका रिलेटेड फील्ड में कोई भी एक्सपीरियंस है विद इन सिक्स मंथ के अंदर अंदर, तो आप वो भी जो है अटैच करके आप एप्लीकेशन फॉर्म के साथ देंगे। साथ ही इसमें ये भी कहा गया है कि उन लोगों को जिनका कोई एक्सपीरियंस है रिलेटेड फील्ड में या फिर आईपीएच में या फिर एचपीपीडब्ल्यूडी या फिर सीएक्सपीपीडब्ल्यूडी या फिर पीएसयूज या फिर किसी भी आउटसोर्सिंग एजेंसी में, तो उनको जो है ज़्यादा वेटेज दी जाएगी। तो ये हो गया आपका एप्लीकेशन फॉर्म। इसके अलावा एप्लीकेशन फॉर्म मैं आपको बता चुकी हूँ कि आप मेरे Telegram channel HP exam corner पर जाकर जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर भी आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि हरोली में जो है आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करवाना है। आप बाय पोस्ट भी भेज सकते हैं। तो इस एग्ज़ाम से जुड़ी सभी डिटेल्स हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा अगर आप कोई और क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you दोस्तों, thank you for watching my video. अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe my channel, bell icon पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you friends.